एक ही दिन में छह सौ इक्यानवे रुपये टूट गया यह शेयर, 22 परसेंट गिर गया कंपनी का रेवेन्यू। शेयरों की बेचने की होड़ dixon technologies share क्रैश, खराब तिमाही नतीजों के बाद आज शुक्रवार को dixon technologies के शेयरों में तगड़ी बिकवाली हो रही है। कंपनी के शेयर इंट्राडे ट्रेड में छह सौ इक्यानवे रुपये रुपये तक गिरकर यानी 20 परसेंट टूटकर दो हज़ार छह सौ तिहत्तर दशमलव शून्य पाँच रुपये पर पहुंच गए थे। यह इसका नया बावन वीक लो प्राइस भी है। बता दें कि कंपनी को दिसंबर 2022 को समाप्त तीसरी तिमाही में जबरदस्त झटका लगा है। इसका रेवेन्यू 22 परसेंट घट गया। कंपनी की तिमाही रिपोर्ट। कंपनी ने दिसंबर तिमाही क्यू तीन एफ वाई तेईस के लिए निराशाजनक रिपोर्ट की सूचना दी। क्यू तीन एफ वाई तेईस में कंपनी का रेवेन्यू बाईस प्रतिशत सालाना योय घटकर दो हज़ार चार सौ पाँच करोड़ रुपए हो गया। रेवेन्यू कम होने की वजह कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स और लाइटिंग की बिक्री में उनतालीस प्रतिशत की गिरावट है। हालांकि तिमाही के दौरान टैक्स के बाद लाभ क्यू तीन एफ वाई बाईस में छियालीस करोड़ रुपए के मुकाबले बारह प्रतिशत बढ़कर बावन करोड़ रुपए हो गया। एबिटा मार्जिन से पहले की कमाई भी एक साल पहले की तिमाही में 130 आधार अंक बीपीएस बढ़कर तीन दशमलव चार प्रतिशत से चार दशमलव सात प्रतिशत हो गई। क्या कहते हैं एक्सपर्ट? ब्रोकरेज हाउस एडलवाइस के मुताबिक कंपनी की कमाई घटी है, ऐसे में स्टॉक आने वाले दिनों में और गिर सकता है। हालांकि ब्रोकरेज ने इस पर बाय रेटिंग बरकरार रखा है और इसका टारगेट प्राइस तीन हजार आठ सौ पैंसठ रुपये प्रति शेयर रखा है। इस बीच ब्रोकरेज यस सिक्योरिटीज ने स्टॉक को न्यूट्रल टारगेट प्राइस तीन हजार पाँच सौ छह रुपये में अपग्रेड कर दिया है। ब्रोकरेज के मुताबिक स्टॉक पहले ही तेजी से गिर चुका है और मजबूत विकास गति फिर से शुरू होने की उम्मीद है क्योंकि सभी कैटेगरी में ऑर्डर बुक अच्छी बनी हुई है। नई कैपेसिटीज ने कमर्शियल प्रोडक्शन शुरू कर दिया है। वेरेबल्स और रेफ्रिजरेटर जैसी नई प्रोडक्ट्स कैटेगरी से रेवेन्यू जनरेट हो सकता है। इनका असर शेयर पर सकारात्मक पड़ सकता है। वहीं एक अन्य ब्रोकरेज एम के तीन हजार एक सौ पैंसठ रुपये शेयर का टारगेट दिया है।